हम कोई वस्तू उधारण के लिए जब हम गेंद उपर हवा में उच्छा ले तो उसकी गती धीरे धीरे कम हो जाती है एक विशिष्ट स्थान पर वह शून्य होती है फिर वह गेंद फिर से नीचे की ओर आने लगती है ये वस्तू ज्यादा से ज्यादा कितनी उचा ही तक जा पाएगी ये आपने नौवी कक्षा में न्यूटन के गती विश्यक समिकरणों के आधार पर सीखा हुआ है जब गतिमान वस्तू एक समान तवरण से जा रही होती है तब उनका अंतिम वेग वी ये वी इकवल टू यू प्लस अट इस प्रकार दिखाया जाता है यू अर्थात प्रारंभिक वेग और ए ये एक समान तवरण है Newton के ओर दो समिकरण S इकवल टू Ut प्लस वन हाफ एती स्क्वेर और V स्क्वेर इकवल टू U स्क्वेर प्लस तू A S यह है यहाँ S ये वस्तू ने त्या किया हुआ अंतर है इन सारे समिकरणों में वस्तू का वस्तू मान कही भी नहीं आता अर्थात वस्तु का अंतिम वेग आत्वा त्यक याग्यावा अंतर प्रारंबिक वेग पर अवलंबित होती है अर्थात उपर उचाली होई वस्तु कितनी उंची उठेगी ये प्रारंबिक या शुरुवाती वेग और त्वरण इन दो घटकों पर अवलंबित होगा उपर उचाली गोई वस्तु पर केवल गुरुत्वी ये बल क्रिया करता है इसलिए वस्तु में गुरुत्वी ये त्वरण पैदा होता है गुरुत्वी पर ये त्वरण G अर्थात लगबक समान होता है उसका सरासरी मूल्य 9.8 मीटर प्रती सेकंड स्क्वेर जाना जाता है अर्थात वस्तु ने पाई हुई उन्चाई केवल आरंभिक अथवा शुरुवाती वेग पर अवलंबित होगी उन्नीस वी शर्तापदी के उत्तरार्ध में जूल्स वन नामक सूपरसिद्ध विज्यान कथा लेखक हो गया उसने अपनी तथा उपन्यासों से कलपना की हुई अनेक बाते वाद में वास्तव में आई उसने from earth to the moon नामक एक प्रसिद्ध विज्यान की प्रयास करते है उसके लिए वे एक शक्तिशाली तौफ तयार करते है उसके तोफ गोले में बैठक कथानायक चान पर जाता है ये प्रत्यक्ष वास्तव में आना संभव है क्या या ये केवल लेखक की कालपनिक विज्यान कथा है ये हम इस प्रयोक के आधार पर देखेंगे जब तोफ गोला तोफ से बाहर आए तो वो कैसे आता है परियाप्थ शक्तिशाली तोफ न हो तो गोला वापस ही गिरेगा उस गोले का मार्ग अनुवृत्ताकार अथवा पैराबोलिक होता है लेकिन हमने तोफ की शक्ति बढ़ाई तो गोला थोड़ी और दूर जाकर गिरेगा इसका मतलब यहां भी तोफ गोला उसके अनुवृत्ताकार या पैराबोलिक मार्ग से और आगे गिरा हुआ है सिर्फ यह कि अब गोले का तोफ से कुछ ज्यादा दूरी पर होगा इस प्रकार हम अधिक से अधिक शक्ति शाली तोफ बनाते गए तो तोफ का गोला अधिक से अधिक दूर जाता हुआ दिखाई देगा येकिन हर बार ब्रह्मन मार्ग अण वृत्ताकार या पैराबोलिक ही है परन्तु अगर ये दोफ सचमुच अधिक ताकद्वर बनाए तो उसमें से गिरने वाला गोला किस मार्ग से जाएगा तो आपके ध्यान में आएगा कि वह गोला वृत्ताकार या लंबा वृत्ताकार का क्षा में पृत्वी के इद्रिधी घूमने लगेगा उसका मारग अलक प्रकार का दिखेगा, वह मारग हम इस एनिमेशन में देख रहे हैं जिसमें वह गोला अब पृत्वी के इद्री इर्द घूमने लगा है। ये जो गती है जिसके कारण तोफ से निकला हुआ गोला पृत्वी के इद्री इर्द घूमने लगा, V मुक्तिवेग, Escape Velocity नामक गती है। ये गती पृत्वी के बारे में 11.2 किलोमेटर प्रती सेकंद है। प्रती ग्रायय उपग्रह की ये गती विभिन्न होती है। वह उन ग्रहों या उपग्रहों के वस्तुमान पर अउलंबित होती है। इसका एक प्रात्यक्षिग अब हमने इस एनिमेचन में दिखाया है। इस वेग का उपयोग करके आज भी क्षेपणास्त्र और उसकी नोक पर बिठाये हुए कृत्रिम उपग्रह अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करते हैं। कृत्रिम प्रक्षेपित करते हैं। कृत्रिम प्रक्षेपित करते हैं। झाल झाल